Hi friends, welcome करती हूँ मैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स, All India में आप कहीं से भी हैं, चाहे आपके स्टेट की वैकेंसीज हो, चाहे All India की वैकेंसीज हो, All India में आप कहीं के भी रहने वाले हैं, आज ही हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, बेल बटन को साथ में ज़रूर प्रेस करना, इससे आपको फ्री में नोटिफिकेशन आते रहेंगे जब भी मैं कोई नई जानकारी डालूंगी। और अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा मौका है, हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब कीजिएगा। एक अलग से कंपटीशन हम स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसमें आपको बेस्ट प्राइज़ भी दिया जाएगा। जी हाँ, आपको बेस्ट प्राइज़ भी दिया जाएगा। तो आज ही हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और जो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे उनको एक के साथ दूसरा गिफ्ट साथ में ज़रूर फ्री में दिया जाएगा। कंपटीशन जल्दी ही स्टार्ट हो रहा है, दो से तीन दिन में मैं आपको अपडेट कर दूंगी। स्टार्ट करेंगे आज की हमारी इंपॉर्टेंट वीडियो। तो ये वैकेंसी जो आउट की गई है लोकपाल की तरफ से वैकेंसी आउट हुई है। लोकपाल भर्ती 2019 की वैकेंसीज ये आउट हुई है। यहाँ पे आपका कोई भी रिटन एग्जाम नहीं होगा, ठीक है, मतलब यहाँ पे आपकी डायरेक्ट भर्ती होगी, ठीक है। मिनिमम एज अगर आपकी 19 है, यानी कि मिनिमम एज अगर आपकी 19 वर्ष है, आप अप्लाई कर पाएंगे। सो अगर आपकी एज मिनिमम 19 है, मैक्सिमम 42 है, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा मौका आ चुका है, आप अप्लाई कर पाएंगे। लास्ट डेट अप्लाई करने के लिए यहाँ पे है 20 जून 2019 अप्लाई करने के लिए रहेगी। सैलरी यहाँ पे आपकी रहेगी चौंतीस हज़ार पाँच सौ से लेके चौंतालीस हज़ार पाँच सौ तक आपकी यहाँ पे सैलरी रहेगी। आप देख पा रहे हैं बहुत ही अच्छा मौका यहाँ पे आपके पास आ चुका है। चाहे मैन हो चाहे वीमेन हो, दोनों ही इस जॉब के लिए एलिजिबल हैं, अप्लाई कर पाएंगे। बहुत ही अच्छा मौका है, ज़रूर इस जॉब के लिए आप अप्लाई कीजिएगा। और यहाँ पे जो एलिजिबिलिटी रहेगी वो पहले मैं आपको बेसिक चीज़ें पहले बता देती हूँ जो इन्होंने स्ट्रिक्टली मना किया हुआ है। मतलब यहाँ पे इन्होंने बताया हुआ है जो आपकी जब ज्वाइनिंग होगी ना, आपको जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स चाहिए तब आपको कोई भी मौका नहीं दिया जाएगा। मतलब आपको अपने रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट पहले से तैयार रखने हैं। वो कौन कौन से हैं पहले आपको वो नोट डाउन करने हैं। अभी आप अपना नोटपैड और पेन उठाइए, वहाँ पे लिखिए। सबसे पहले आपको अपना अलग से बायोडेटा भी साथ में रखना ही है, ठीक है। और साथ में तीन पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स और आपके जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स हैं, ठीक है, जो भी इन्होंने डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे मेंशन किए हैं वो भी मैं आपको बताती हूँ। उसकी आपको ज़ीरोक्स कॉपी यानी कि फ़ोटो कॉपी भी साथ में रखनी है और ओरिजिनल भी डॉक्यूमेंट्स आपको साथ में यहाँ पे रखने हैं, ठीक है। अब मैं आपको नोटिफिकेशन पे लेके चलती हूँ, बता देती हूँ क्या क्या यहाँ पे एलिजिबिलिटी मांगी गई है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे आ चुके हैं। मैं आपको बता देती हूँ यहाँ पे क्या क्या अलग से एलिजिबिलिटी मांगी गई है। दो तरह की वैकेंसीज यहाँ पे आउट हुई है, स्टेनोग्राफर की हुई है और कंप्यूटर ऑपरेटर और क्लर्क की वैकेंसीज यहाँ पे आउट की गई हैं। इसके लिए अगर आपके कंप्यूटर में 35 से 40 वर्ड्स पर मिनट की स्पीड है, ठीक है, 40 वर्ड्स पर मिनट की स्पीड है, आप एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। और प्लस अगर आपने ग्रेजुएशन की हुई है किसी भी स्ट्रीम में, आप एलिजिबल हो, अप्लाई कर पाओगे, ठीक है। प्लस आपको एक से तीन साल का अगर एक्सपीरियंस है तो यहाँ पे आपको फर्स्ट प्रेफरेंस दी जाएगी। मतलब यहाँ पे जो वैकेंसीज आउट की गई है यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा गया है मिनिमम वन ईयर का, मैक्सिमम तीन साल का। जिनके पास है वो एलिजिबल है, इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे।
और यहाँ पे ये ऑफिशियल साइट है P S E R C dot G O V dot in. और जो डॉक्यूमेंट्स मैंने आपको अभी बताए हैं वो आपने इस एड्रेस पे अपने सेंड कर देने हैं। और यहाँ पे जो टाइपिंग की स्पीड है वो सिर्फ इंग्लिश में मांगी गई है, ठीक है। आप All India में कहीं से भी है आप अप्लाई कर पाओगे, क्योंकि यहाँ पे कोई ऐसी कंडीशन नहीं है कि पंजाबी में आपकी टाइपिंग स्पीड मांगी गई है, ठीक है। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thanks for watching.